तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं cutting length के बारे में। What is cutting length? बहुत जन का ये कमेंट मैंने देखा और ताज्जुब हुआ कि cutting length अगर आपको नहीं पता है तो BBS का बेसिक ही आपको नहीं पता है। तो cutting length में और जो लेंथ हम लोग डालते हैं बीम के अंदर या Column के अंदर कोई भी स्टील, तो उसके लेंथ में और cutting length में क्या डिफरेंस होता है एक्चुअली में, तो मैं पूरा एग्जांपल लेके और पूरा डिटेल में आपको समझाऊंगा। और इस वीडियो को देखने के बाद आपका cutting length के प्रति जो भी कंफ्यूजन था ना वो सारा दूर हो जाएगा, इसकी गारंटी मैं लेता हूं। ठीक है, तो आपको एक ही काम करना है, वीडियो को पूरा देखना है और वीडियो अच्छा लगे ना तो शेयर कीजिएगा, वीडियो को लाइक नहीं करना है, चैनल को सब्सक्राइब नहीं करना है मत कीजिए, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई इश्यू नहीं है, लेकिन वीडियो को शेयर कीजिएगा जरूर प्लीज, इतना मुझसे रिक्वेस्ट है, क्योंकि हम चाहते हैं कि सिविल इंजीनियर के जितने भी बच्चे हो, जितने भी बंदे हैं ना, वो सब सीखे। जो मैं प्रॉब्लम फेस किया हूं साइट पे जाके वो आप लोग फेस ना करो, मैं यही चाहता हूं बस। तो शेयर सबको कीजिएगा, ठीक है। तो चलिए जान लेते हैं cutting length क्या होता है। जब भी आप लोग साइट पे BBS करते हो, BBS मतलब bar bending schedule, ठीक है, bar bending schedule जब भी आप साइट पे बनाते हो ना, तो जब भी आप एक्सेल फॉर्मेट में हो गया या कॉपी में हो गया, जब आप फिटर को देते हो तब आपको दो चीज देना पड़ता है और दोनों का लेंथ अगर कैलकुलेशन करोगे तो दोनों का वैल्यू अलग अलग आएगा। अब भैया दोनों में अंतर क्या है cutting length में और जो स्टील हम लोग प्रोवाइड करेंगे हमारे अंदर में उसको लेके, तो पहले ड्राइंग को समझ लेते हैं। अच्छा, ड्राइंग से पहले मैं बता दूं, जब भी आप BBS प्रोवाइड करते हो ना तो उसमें एक शेप ऑफ बार रहता है, ठीक है, शेप ऑफ बार, उसमें हम लोग क्या करते हैं, डायमेंशन लिख देते हैं कि फिटर भैया आपको मैं ये शेप का ड्राइंग दे रहा हूं और ये माप मैं दे रहा हूं, यहां पे सर्टेन कोई डायमेंशन होगा, यहां पे कोई डायमेंशन होगा, ये डायमेंशन होगा, मुझे आप कुछ भी करो, जो सरिया है ना आप कितना भी लंबा काटो कितना भी छोटा काटो, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, मेरा शेप बार शेप पे जो डायमेंशन लिखा है मैं उसको जब मापूंगा तो मुझे वो डायमेंशन मिलना चाहिए, ठीक है। तो वही करने के लिए हम लोग को क्या करना पड़ता है, cutting length निकालना पड़ता है। और ये लेंथ और शेप ऑफ बार पे जो लेंथ लिखा रहता है, अगर इसको और इसको ऐड करोगे और इसको देखोगे तो कभी भी ये दोनों मैच नहीं करेगा। क्यों नहीं मैच करेगा? वो बेंड डिडक्शन के कारण। पहले इस ड्राइंग को समझते हैं, फिर एक एक करके मैं आपको दिखाऊंगा ना तो कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा कि कहां पे वो डिफरेंसेस है। ये Column है, ये एक Column है, ये एक पिलर है, ये एक पिलर है, ठीक है। इसके अंदर ये बीम मेरा बीच में जा रहा है, इस बीम का लेंथ मैंने यहाँ पे तीन मीटर पकड़ा हुआ है, थ्री थाउजेंड मिलीमीटर, ठीक है। ये Column का ये वाला देख लीजिए शेप कितना है, ये लेंथ ये 700 मिलीमीटर, ये भी 700 मिलीमीटर, ठीक है। ये काम आने वाला है कब, जब हम लोग डेवलपमेंट लेंथ का वो निकालेंगे तब। तो पहले देख लीजिए हम लोग यहाँ पे ये बीम है, डाया ऑफ बार, ये जो बार आप बीच में देख रहे हो ये बार का डाया मैंने 20 mm पकड़ा है। क्लियर कवर इधर से और इधर से जो क्लियर कवर माइनस होगा उसको मैंने 30 mm पकड़ा है। और डेवलपमेंट लेंथ यहाँ पे मैंने 50 डी पकड़ा है। आपके ड्राइंग में जो भी रहेगा वो आप पे डिपेंड करता है, grade of concrete, grade of steel, बॉन्डिंग स्टेज जो होता है, इस सब पे डिपेंड करता है हमारा डेवलपमेंट लेंथ। तो मैं यहाँ पे कोई कैलकुलेशन आपको नहीं दिखा रहा हूँ, कैलकुलेशन जाना है तो इस पे मैंने वीडियो बनाया है डेवलपमेंट लेंथ का, वो आप जाकर देख सकते हो। तो यहाँ मैंने एज पर ड्राइंग, मतलब ड्राइंग में जो दिया रहता है वो आपको पकड़ लेना है। तो मैंने एलडी कंसिडर कर लिया है 50D। कोई पूछना मत 50D कहाँ से ले लिए, क्योंकि बोलने के बावजूद भी आप लोग पूछते हो कि 50D सर कहाँ से ले लिए, ये मैं कंसिडर किया हूं, ठीक है। अब चलिए सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, इस स्टील का Cutting length निकालते हैं। मैं आपको बताता हूं Cutting length और उसमें क्या अंतर है, मैं बताऊंगा, पहले इसको समझ लो। Cutting length कैसे निकलेगा भैया? पहले तो ये टोटल जो लेंथ है मेरा, ये लेंथ तो आएगा ही एल, और इसके बाद का जितना भी पार्ट होता है ना, ये हमारा होता है डेवलपमेंट लेंथ। मतलब ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट, ये दोनों मिला के हमारा होता है एलडी। ये एलडी, ये एलडी, मतलब ये दोनों एलडी नहीं है, ये दोनों को मिलाकर एलडी है। समझ में आ गया ना? ऐसा मत समझना, मतलब ये पार्ट यहां से लेके यहां तक जितना ही बेंड कर रहा है, ये टोटल हमारा एलडी है, डेवलपमेंट लेंथ। तो कितना डेवलपमेंट लेंथ जा रहा है, किधर जा रहा है, किधर जा रहा है, तो Cutting length देखिए कैसे निकलेगा। एल, एल क्या है मेरा, ये क्लियर स्पान, जो हमारा बीम का क्लियर स्पैन है वो वाला एल वो लिख लिए, plus development length, development length इधर ऐड होगा, इधर से ऐड होगा, माइनस बेंड, 90 डिग्री का दो बेंड आ रहा है यहाँ पे, एक बेंड यहाँ पे 90 डिग्री और एक बेंड यहाँ पे 90 डिग्री, तो वो बेंड को माइनस कर देना है। ये जब टोटल आप कर देते हो कॉन्सेप्ट, तो जो भी लेंथ आपको मिलता है वो Cutting length मिलता है। Cutting length मतलब आपके साइड पे 12 मीटर का सरिया पड़ा रहता है, ठीक है। आप फिटर को ये शेप दे दिए तो वो क्या करेगा, इस शेप के यहाँ पे एक डायमेंशन है, यहाँ पे एक डायमेंशन है, यहाँ पे एक डायमेंशन है, वो इसको ऐड करके स्टील अगर काट दिया ना तो आपका लॉस है, क्योंकि आप जो लोहा काटोगे वो ज्यादा बड़ा काट दोगे और उससे जब आप बेंडिंग करके बनाओगे तो वो और ज्यादा बड़ा बन जाएगा। तो हम लोग को इस डायमेंशन का साइज बनाने के लिए Cutting length निकालना पड़ता है, क्योंकि बेंड डिडक्शन बोल के एक बात होता है, अगर वो बेंड डिडक्शन आप नहीं करोगे तो स्टील ज्यादा बड़ा कट जाएगा। कैसे, मैं अभी और बताता हूं आपको। चलिए निकालते हैं। एल की जगह 3000 पुट किए हैं, 3 मीटर। डेवलपमेंट लेंथ यहां पुट कर देते हैं। कितना डेवलपमेंट लेंथ है, 1 2, तो ये 2 हो गया। और एक डेवलपमेंट लेंथ मेरा कितना है, 50D, तो 50D, डी मेरा डाया है, डाया मैंने बताया था 20 mm का ये बार है 20, ठीक है। अब माइनस बेंड डिडक्शन करते हैं। कितना बेंड है यहाँ पे, एक बेंड, दो बेंड, दो 90 डिग्री का बेंड आ रहा है, ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट, ठीक है। तो उसके लिए दो आ गया। और एक 90 डिग्री के लिए कितना बेंड डिडक्शन होगा, 2D, तो ये 2 और डी, डाया कितना है 20 मेरा, ये डाल दिए, ठीक है। कैलकुलेट करोगे ना तो 4920, ये मेरा जो निकल के आया है ये Cutting length निकल के आया है। हम लोग जब भी जाएंगे साइड पे, वो जो फिटर जो हमारा स्टील काटेगा ना, मान लीजिए ये मेरा एक पूरा 12 मीटर का रॉड है, पूरा 12 मीटर का रॉड है, तो इस शेप को बनाने के लिए वो क्या करेगा, 4920 यहां से वो मापेगा और 4920 पे काट के स्टील को क्या करेगा, ये निकाल देगा और जस्ट इस स्टील को रख लेगा। अभी ये स्टील स्ट्रेट फॉर्म में है, इसको कोई बेंड, कोई हम लोग बेंडिंग नहीं किए हैं, कुछ भी मोड़े वोड़े कुछ नहीं है, स्ट्रेट फॉर्म में है। अब देखिए जब हम स्ट्रेट फॉर्म में 4920 मिलीमीटर का जब स्टील काट लेते हैं और उसको जब बेंड करते हैं तब वो देखिए कितना बड़ा बन जाता है। चलिए अब देखते हैं उसको।
ठीक है। तो cutting length हमारा निकला 4920। अब चलिए हम लोग को बार शेप जो बनाकर देना होगा फिटर को, वो कैसे निकालते हैं वो देख लीजिए, ठीक है। हम लोग को मेन जो डायमेंशन चाहिए वो यहां से लेके पूरा यहां तक डायमेंशन ये देना पड़ेगा। तो ये भैया डायमेंशन हम लोग कैसे निकालें? आप लोग सोचोगे कि ये लेंथ दे देंगे, नहीं, हमारा तो स्ट्रेट पूरा जा रहा है ना, हम लोग का यहां तक यहां तक। तो अब हम लोग क्या करना है, डेवलपमेंट लेंथ को डिवाइड कर देना है। अब डेवलपमेंट लेंथ का जो कॉन्सेप्ट है वो भूल जाइए, हमको उससे फर्क नहीं पड़ता। अब हम लोग क्या ध्यान रखना है, टोटल, टोटल कितना है, ये बीम मेरा है 3 मीटर प्लस ये Column का कितना है 700, ये Column का कितना है 700, तो टोटल ये कितना निकला, टोटल 3 मीटर प्लस 0.7 0.7, मतलब ये 3000 मिलीमीटर और 700 700 कितना हुआ 4400, ठीक है। तो हमारा ये टोटल कितना निकला 4400 नहीं। अब एक कॉन्सेप्ट को यहां पे देखिए, इसको समझाने के लिए मैं ये स्केच बनाता हूं। आप ये था मेरा 3 मीटर और ये है हमारा 700, ये है मेरा 700। इस टोटल को जोड़ दो तो हमारा टोटल मिल गया, मतलब इस Column के आउटफेस में आ गए, इस Column के आउटफेस में आ गए। तो कितना होता है ये वाला, ये लेंथ अगर निकालेंगे, मान लीजिए ये ए है, ये बी है, ये बी है, तो हम लोग ए को कैसे निकालेंगे, टोटल कितना निकला, ये टोटल 3000 प्लस 700 प्लस 700, ये करने पे कितना आ रहा है 4400। तो ये तो मेरा आउट टू आउट है, तो स्टील के हम लोग पूरा Column में सटा देंगे, Column में पूरा इधर टच करके इधर टच करके लगाएंगे नहीं, इधर से क्लियर कवर माइनस होता है और इधर से क्लियर कवर माइनस होता है। तो क्लियर कवर मैंने कितना पकड़ा, 30 30, इधर से भी 30 उधर से भी 30, तो वही 30 30 आपको, आपको क्या करना है, डिडक्ट कर देना है। तो इसमें 2 इंटू क्लियर कवर माइनस कीजिए, मतलब 2 इंटू थर्टी, मतलब 60 माइनस हो जाएगा। तो 60 माइनस होने पे ये कितना बचेगा, 4340 मिलीमीटर। तो जब फीटर को हम लोग जब शेप ऑफ बार बना कर देंगे ना, तो हम लोग ऊपर में ये मेंशन कर देंगे कि हमारा ए है, ये ए की जगह कितना होना चाहिए, 4340। तो हमारा ए कितना निकल गया, 4340 मिलीमीटर, ठीक है। तो हमारा ये शेप निकल गया, मतलब ये बार शेप का ये वाला लेंथ निकल गया, ए निकाल दिए, ठीक है। तो हम लोग को बी निकालना है, तो बी हम लोग कैसे निकालेंगे, इसमें हम लोग का काम आएगा डेवलपमेंट लेंथ। देखिए डेवलपमेंट लेंथ मेरा कहां से कहां तक है, यहां से लेके यहां तक डेवलपमेंट लेंथ है, है ना, यहां से लेके यहां तक डेवलपमेंट लेंथ है। अगर मैं डेवलपमेंट लेंथ में ये वाला लेंथ माइनस कर दूं तो मेरा ये लेंथ निकल जाएगा। समझ में आ गया? बहुत कोई ऐसा सोच रहे होंगे कि ये हाइट मैंने प्रोवाइड किया है, तो हाइट किस लिए प्रोवाइड किया है कि हाइट से ऊपर से क्लियर कवर माइनस और नीचे से क्लियर कवर माइनस, तो ये हाइट निकल जाएगा। नहीं, ये गलत तरीका है करने का, ठीक है। ऐसा कभी भी मत करना, जिंदगी में कभी मत करना। करना कैसे है, जो डेवलपमेंट लेंथ है वो लिखो पहले। तो एलडी मेरा कितना था, एलडी हम लोग निकाले थे कितना, फिफ्टी डी ना, तो फिफ्टी इंटू डी कितना है, ट्वेंटी। इसको कैलकुलेट करो कितना आएगा, फाइव टू टेन, मतलब वन थाउजेंड मिलीमीटर, मतलब एक मीटर। मेरा एलडी आ जा रहा है एक मीटर का। एक्चुअली हम लोग को ये बार शेप क्यों देना पड़ता है फिटर को, बार शेप जब तक नहीं दोगे वो बेंड कहां से करेगा कहां से नहीं करेगा वो समझ ही नहीं पाएगा, ठीक है। तो मेरा एलडी निकला एक मीटर। अब हम लोग को जानना है कि हम लोग के Column में ये जो बीम का सरिया स्ट्रेट जो जा रहा है ये कितना जा रहा है, समझ में आ गया? मतलब ये वाला पार्ट कितना है, ये वाला पार्ट कितना है। अगर ये पार्ट मैं माइनस कर दूं, ये माइनस क्यों करूंगा, क्योंकि ये ऑलरेडी मैंने स्ट्रेट बार में ये ऊपर वाले बार जब कैलकुलेट कर रहा था इसमें मैं वो ले चुका हूं यहां पे, ठीक है। यहां से यहां तक आपका क्लियर बीम था, यहां से यहां तक, और ये पार्ट आपका जा रहा है Column में, ये पार्ट जा रहा है आपका Column में, तो ये तो मैं निकाल चुका हूं ना। और मेरा डेवलपमेंट लेंथ क्या है, पूरा यहां से लेके यहां तक, पूरा यहां से लेके यहां तक, तो डेवलपमेंट लेंथ में मैं ये वाला लेंथ जो है ये माइनस करना चाहता हूं, ठीक है। तो ये लेंथ मेरा कितना है, अब देखिए Column का ये हेल्प लगेगा मुझे। टोटल कितना था 700, 700 में यहां से क्लियर कवर माइनस कर दीजिए तो वही तो बचा ये डिस्टेंस मेरा। तो 700 में क्लियर कवर माइनस कीजिए 30, कितना बचेगा 670। तो एलडी में 670 माइनस कर दीजिए, एलडी में 670 माइनस कर दीजिए, तो 670 जैसे ही आप माइनस करोगे तो कितना बचेगा 700, 330, 330 मिलीमीटर। समझ में आ गया? तो ये हाइट मेरा कितना निकल गया 330 मिलीमीटर। तो बार शेप में आप जब बना के दोगे ना ये वाला, तो ये बी की जगह आप लिखोगे 330 मिलीमीटर और इधर लिखोगे 330 मिलीमीटर। समझ में आ गया? तो ये प्रॉपर आपका एक बार शेप बन गया। मैं इसको प्रॉपर कर देता हूं। तो ये प्रॉपर शेप ऑफ बार आपका बन गया। अब एक चीज करके देखते हैं ना, जो बार का लेंथ हम लोग निकाला है, यहाँ पे 330, यहाँ पे 330 और ये 4340, इन तीनों को ऐड करते हैं। क्या तीनों को ऐड करने से हमारा जो cutting length था वो क्या मिलेगा? जिंदगी में कभी नहीं मिलेगा। करके देखते हैं फिर भी एक बार, ठीक है। तो देखिए कितना है 4340, 4340, एक 330 यहाँ पे है और एक 330 इधर में है, तो इनको ऐड करके देखते हैं कितना मिलता है। 0 3 3 6 6 4 10, हाथ में एक, 3 3 6 9 1 10, हाथ में एक 5। अरे बाप रे, ये तो 5 मीटर बन गया, ये तो 5 मीटर बन गया। अब भैया आप cutting length जब निकालते उस समय जब सरिये का आप 5 मीटर काट देते तो क्या आपका ये शेप बनता? नहीं बनता, और ज्यादा बड़ा बन जाता। क्योंकि देखिए cutting length ऑलवेज कम होता है, cutting length कम निकलेगा, बार का शेप जो बनेगा वो थोड़ा बड़ा बनेगा, ठीक है। क्योंकि जब भी हम लोग स्टील बार को बेंड करते हैं ना, तो उसका हल्का सा लेंथ जो है वो इंक्रीज हो जाता है, वो बढ़ जाता है। समझ में आ गया? तो वो जो बढ़ता है, अगर मैं उतना का अगर स्टील काट दूं तो वो तो वेस्टेज है, हम क्यों एक्स्ट्रा काटेंगे? तो हम लोग उस बेंड को माइनस कर देते हैं, मतलब जो बढ़ने वाला है ना उसको माइनस करके जितना हमको एग्जैक्ट लेंथ चाहिए वही एग्जैक्ट लेंथ का ही हम लोग बार काटते हैं। इसलिए cutting length हम लोग निकालते हैं। cutting length कम माप होता है, बेंड डिडक्शन को लेकर, बेंड डिडक्शन करके जो लेंथ हमको मिलता है वो होता है cutting length.
समझ में आ गया। और बेंड डिडक्शन को आप हटा दोगे तो जो आपका लेंथ बनेगा वो बनेगा आपका बार का शेप का लेंथ। देख लीजिए यहां से अगर हम अगर बेंड को माइनस नहीं करते ना तो L plus development length करो, ये तीन मीटर आया और ये आएगा आपको दो metre, two into fifteen into twenty करोगे ना तो ये आएगा दो मीटर, तो तीन दो पांच मीटर आया ना, वही पांच मीटर देखिए यहाँ पे आया है। तो अब मैं उम्मीद करता हूं आप लोग को कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा कि cutting length क्या है और बार को बेंड करने के बाद जो लेंथ आता है वो क्या है। दोनों में बहुत अंतर होता है। Cutting length कम होगा ऑलवेज, और जो बार शेप करके बेंड करके जो उसका लेंथ बन जाएगा वो ज्यादा बनेगा। कितना ज्यादा बनेगा, कितना डिफरेंसेस होता है, ये बेंड का जो वैल्यू है उतना डिस्टेंस होगा। मतलब बेंड अगर आप डिडक्ट कर दोगे तो cutting length, और बेंड को अगर आप डिडक्ट नहीं करोगे, बेंड को उसी में रहने दो, तो वो आपका बन जाता है आपका बार का शेप का लेंथ। तो देख लिए ना डिफरेंसेस। तो हम लोग को जो फिटर को देना पड़ता है वो ये देना पड़ता है हमको, भाई इतना भाई इतना भाई इतना भाई हमको बार शेप चाहिए, अब तुमको क्या करना है तुम समझो। तो वो क्या करता है, ये cutting length इस तरीके से निकालता है और वो क्या करेगा, सरिया कम काटेगा, इतना का ही काटेगा, और इतना वो काट के जब वो बेंड करना चालू करेगा ना, बेंड करने के बाद जब वो उसको मापेगा, उसको मेजर करेगा, तो उसको ऑटोमेटिक ये मेजरमेंट मिल जाएगा, कुछ ज्यादा ही मिलेगा। तो मैं उम्मीद करता हूं ये भी वीडियो बड़ा हो गया है, इसके लिए मैं आपको सॉरी बोलता हूं, बट फ्लो फ्लो में निकलता है तो मैं बोलने लगता हूं, कहां से कहां चला जाता हूं, ठीक है। बट मैं उम्मीद करता हूं इस वीडियो को देखने के बाद आपका सारा डाउट क्लियर हो गया होगा cutting length के प्रति, और cutting length क्या है ये आपका पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। तो एक ही काम करना है, मैंने स्टार्टिंग में ही बताया था, वीडियो को शेयर कीजिएगा। जो मैं फेस करके आया हूं वो कोई बच्चा फेस नहीं करना चाहिए, उन लोगों को सब चीज समझ में आना चाहिए। तो आज के लिए इतना ही है, नेक्स्ट में फिर कुछ लेके आऊंगा आप लोगों के लिए। तब तक के लिए बाय, टाटा, जय हिंद।